Hello everyone, welcome to the channel Mera Math. मैं एक बार फिर से आपके साथ आया हूँ और ये जो वीडियो है ये trigonometry का जो SSC का जो पेपर हुआ था उसका पार्ट थ्री है ये, मतलब लगातार हम लोग पार्ट थ्री पे आ चुके हैं। अब तक हमने थर्टी टू क्वेश्चन सोल्व किए थे, बत्तीस क्वेश्चन बनाए हैं आपके साथ मिलकर। आपने देखा होगा क्वेश्चन बहुत टफ नहीं पूछ रहा है, क्वेश्चन सिंपल सिंपल क्वेश्चन पूछ रहा है, बस ये है कि थोड़ा बहुत कैलकुलेशन करवा रहा है हमसे। और साथ में एक चीज़ और का ध्यान रखना है कि हमें फॉर्मूला बहुत ज़्यादा नहीं, आपने अभी तक देखा होगा एक sine square theta plus cos square theta equal to one का फॉर्मूला यूज कर रहा है, दूसरा sec square theta minus tan square theta बराबर वन का फॉर्मूला यूज कर रहा है, और तीसरा cosec square theta minus cot cot square theta बराबर वन का फॉर्मूला। यही तीन फॉर्मूला को ये घुमा फिरा रहा है अभी तक, इससे ज़्यादा फॉर्मूला इसने अभी हमारे ऊपर नहीं दिया है। एक टेन का फॉर्मूला दिया है, मतलब जो नॉर्मल फॉर्मूला होता है sine A plus B cos A plus B tan A plus B, तो उसमें से टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला यूज कराया है। मतलब बहुत ज़्यादा टफ फॉर्मूला नहीं यूज करा रहा है, क्वेश्चन को एकदम सिंपल ही रख रहा है। बाकी हमारा से हमारे से अलजेब्रा ज़्यादा करवा रहा है, मतलब कैलकुलेशन वगैरह ज़्यादा करवा रहा है। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री आप स्क्रीन पे देखिए, ये जो क्वेश्चन है इसमें आपको अगर आप ऊपर वाले को स्टार्ट करेंगे तो आपको थोड़ा सा टफ पड़ेगा समझने में, लेकिन अगर नीचे वाले को आप लेके चलेंगे तो आपको पता चलेगा कि आपसे कुछ पूछ ही नहीं रहा था, बस ऐसे ही टाइम पास कर रहा था। नीचे वाले को आप देखिए क्या है, कॉस के पावर फोर प्लस साइन के पावर फोर, ये वही है ना, साइन के पावर फोर प्लस कॉस के पावर फोर। आप इसको क्या लिख सकते हैं, आप लिख सकते हैं कि sine square plus cos square, इसका स्क्वायर कर दिए, हमें ये मिल गया, ये मिल गया, लेकिन एक और चीज मिल गया हमारे साथ एक्स्ट्रा, क्या मिल गया, two sine square cos square. तो इसको आप माइनस कर देंगे। मैं उन लोगों के लिए इस तरह से तरीके से बता रहा हूं जिन्हें फॉर्मूला ये याद नहीं है। हम क्या करते हैं, हम इसका फॉर्मूला लिखते हैं, हमें ये दो चीज चाहिए, हमने लिख दिया, दो चीज मिल गया हमें, एक और एक्स्ट्रा मिल गया था हमारे पास two sine square cos square, तो हमने उसको क्या किया, माइनस कर दिया। तो अब आप बताइए इसकी वैल्यू कितनी हो गई, one, sine square plus cos square one, और वन का स्क्वायर वन, और वन माइनस क्या हो गया, टू साइन स्क्वायर और कॉस स्क्वायर। अब देखिए यही तो ऊपर में दिया हुआ है, ऊपर में क्या दिया हुआ है, यही दिया हुआ है, और वन माइनस वन क्या हो जाएगा आपका, जीरो, क्या हो जाएगा आपका, जीरो। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री था। बढ़ते हैं जल्दी से वीडियो को, क्वेश्चन को कंप्लीट करेंगे, फिर आपसे कुछ बातें करेंगे और फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। यही तो हमारा सिलसिला भी है, हम आपका साथ भी है, होना जरूरी है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर क्या कह रहा है ये, ये जो क्वेश्चन है बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। हाँ ये जो क्वेश्चन देखिए बड़ा अच्छा, ये क्वेश्चन में क्या कह रहा है, कह रहा है sine A plus cos A बटा कॉस ए का वैल्यू सत्रह बटा बारह दिया हुआ है। इस तरह के क्वेश्चन मैंने आपको बताए हैं, इस तरह के क्वेश्चन मैंने आपको अभी बताए हैं, लास्ट वीडियो में आपने देखा होगा इस तरह का क्वेश्चन था हमारे पास। देखो इस क्वेश्चन में क्या है, आपसे साइन कॉस का एक दिया हुआ है, आप चाहें तो यहाँ से इसको करके साइन और कॉस का रिलेशन निकाल सकते हैं, Ratio निकाल सकते हैं, चाहे तो आप Ratio निकाल सकते हैं, आपको मिल जाएगा साइन बटा कॉस या टेन ही निकाल लीजिए और यहाँ लाके आप फिर साइन कॉस सब निकाल के आप पुट कर सकते हैं। एक और इजी तरीका जो मुझे समझ में आ रहा है अभी, वो ये समझ में आ रहा है कि अगर हम इसको लिखते हैं पी बटे बी और इसको बी बटे पी बटे एच और इसको बी बटे एच, तो हमारा क्वेश्चन क्या बन जाएगा, एच माइनस बी बटे पी। आया समझ में कैसे बनेगा, एक बार डिटेल दे देता हूं। आप इसको लिख देंगे क्या, पी बटे एच, आप इसको लिखेंगे वन, इसको लिखेंगे बी बटे एच। हमें यहाँ पे नहीं कुछ है तो हमें यहाँ एच बनाना पड़ेगा, और हमें एच बनाने का मतलब है यहाँ एच बटे एच लिखेंगे क्योंकि हमें नीचे सबको काटना है, तो हमें इसी फॉर्म में लिखेंगे। और जब इस फॉर्म में इसको लिखा है तो इसको भी तो आप लिख सकते हैं पी, इसको लिख दीजिए बी और इसको लिख दीजिए बी। अब मुझे बताइए बी की वैल्यू उसने दे रखी है बारह, बी की वैल्यू कितना दे रखा है उसने बारह, और अगर बी की वैल्यू बारह, ये बारह है, पी प्लस बी सत्रह, इसका मतलब पी कितना है पांच है। कितना है पी, पांच है। अगर पी बारह है, पी पांच है, तो सी आप नहीं निकाल लेंगे, सॉरी एच नहीं निकालेंगे। कैसे निकालेंगे आप, बारह स्क्वायर प्लस पांच स्क्वायर, फटाक से आप दिमाग में निकालेंगे कितना आ जाएगा, तेरह आ जाएगा। अब आप खुद बताइए तेरह यहां आ गया, बी आपको पता है कितना है बी बारह, पी आपको पता है पी कितना है आपका पांच, तो आपका कितना आ गया एक बटे पांच। समझ में आ गया? बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन पे, आया मजा? इस तरीके से आप नहीं बनाए होंगे क्वेश्चन, अभी धीरे धीरे आप बनाइए। आपको रिजल्ट देना है, एक ऐसा रिजल्ट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, तो आपको स्मार्ट बनना पड़ेगा बहुत ज़्यादा, थोड़ा सा भी नहीं, बहुत ज़्यादा। मतलब आप स्मार्ट हैं ये अच्छी बात है, आपको और स्मार्ट बनना होगा। इतना स्मार्ट आपको बनना होगा कि, कि एक, किसी एक क्वेश्चन को आप पांच तरीके से सोल्व करने की कैपेसिटी रखते हो, एक ही क्वेश्चन को पांच तरीके से सोल्व करने की कैपेसिटी रखते हो। और उतना ही नहीं, अगर आप एक तरीका उसमें से आप कॉन्सेप्ट वाले जो एक्स वाई मान के बनाते हैं वो मेथड, या जो सिंपल मेथड होता है एकदम सबसे पहला बेसिक मेथड, आप उस मेथड से बना सकते हैं। लेकिन बाकी चार आपके पास ट्रिक होना चाहिए, शॉर्टकट होना चाहिए, लॉजिकल होना चाहिए, कॉन्सेप्चुअली होना चाहिए, एकदम मतलब जिसको आप देखकर बना सकते हैं ऐसे ही क्वेश्चन को, वो मेथड होना चाहिए चार। मतलब सिर्फ एक मेथड आप इसका जान गए छोटा करने का, ये मेथड इसमें काम सिर्फ नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि इस पे भरोसा आप मत कीजिए कि आप एक का जो दिमाग है इतना तेज है कि एग्जाम में देखें और क्वेश्चन और डायरेक्टली हिट मिले। ऐसा हो सकता है कि तीन क्वेश्चन इसी टाइप का दे दिया और तीन क्वेश्चन इस टाइप का दिया, पहला दो क्वेश्चन में सेम मेथड लगा, तीसरा क्वेश्चन मेथड वो वर्क नहीं किया, तो आपको वहां पे दिक्कत हो जाएगी। इसलिए हमें क्या करना होता है, हमें तैयार रहना होता है हर एक तरह के सिचुएशन के लिए, हर एक तरह के सिचुएशन के लिए हम रेडी रहेंगे। जैसे इस क्वेश्चन में देखिए, आपको जो दिया हुआ है, ये जो भी चीज़ दिया हुआ है, ये एक इक्वेशन दिया है, इसको आपको सोल्व करना पड़ेगा। और यहाँ पे एंगल देखिए क्या किया, एंगल के साथ इसने खेला कर दिया है, कहीं टू थीटा कर दिया और कहीं थीटा कर दिया है। और जो ऑप्शन है रूट थ्री के फॉर्म है, इसका मतलब इतना क्लियर है कि जो थीटा है वो तीस डिग्री ही आएगा।
तभी हम टू थीटा कितना लिखेंगे, साठ डिग्री, क्योंकि यही दो है जो हमारा रूट थ्री का सिचुएशन क्रिएट करता है, रूट थ्री हमें देता है। अब एक बार इसको भी हम सोल्व कर लेते हैं जैसा कि हम पहले भी सोल्व करते आ रहे हैं। तो देखिए सेक और टेन का रिलेशन है, तो सेक स्क्वायर को आप क्या लिख सकते हैं, वन प्लस टेन स्क्वायर, और यहाँ कितना है टेन थीटा, और यहाँ कितना है सात। अब जल्दी से कीजिए तो क्या करेंगे, ten three tan square plus ten और प्लस थ्री और माइनस सेवन कितना हो गया, माइनस फोर। आपको तो बताइए तीन और चार दोनों का डिफरेंस कितना आना चाहिए, वन आना चाहिए। चार तीन बारह का डिफरेंस वन, तो यही तो है, फोर और थ्री आएगा। आपको पता ही है फोर यहाँ प्लस में है तो बड़ा वाला प्लस में जाएगा, लेकिन ये हो जाएगा फाइनली माइनस, ये फाइनली क्या हो जाएगा माइनस, फाइनली ये होना है माइनस। तो आपके पास कितना आ गया, ये हो जाए, ये जो माइनस में आया था ये क्या हो जाएगा फाइनली प्लस, जब रिजल्ट निकलेगा तो उल्टा होता है, ये बटा थ्री कर दे, ये सॉरी टेन का वैल्यू आ गया ना, ये ये किसका वैल्यू आ गया, टेन का वैल्यू आ गया, क्योंकि हम ओह हमने शॉर्ट कर दिया। देखिए यहाँ क्या था, फोर था और यहाँ थ्री था, ये जो माइनस प्लस में था ये माइनस आ जाएगा, कट जाएगा, जो माइनस में था ये क्या हो जाएगा प्लस में, तो यही रिजल्ट आपका आएगा। ये तीन से हम डिवाइड भी करते हैं, हम इसको नहीं डिवाइड किए क्योंकि ये तो हमको लेना ही नहीं है। तो हमारा वन आ गया, किसकी वैल्यू वन आ गया, टेन की वैल्यू हो गया, वन आ गया। देखिए यहाँ पे ये चीज़ें नहीं काम किया, इसलिए मैं बताया था आपको कि ये हो लग रहा है मुझे कि आएगा, लेकिन क्योंकि आपका जो ऑप्शन है रूट थ्री में दिया हुआ है, लेकिन हमने एक चीज़ नोटिस नहीं किया, एक ही ऑप्शन रूट थ्री में दिया हुआ है। और जब भी इस तरह की चीज़ें होती है तो जनरली आंसर जो करेक्ट होता है वो रूट मतलब जो सिमिलर टाइप के होते हैं वो होते हैं। खैर कोई बात नहीं। तो आपका ये कितना आ गया, वन आ गया। अब आप फटाफट इसको बनाएंगे तो क्या हो जाएगा, टेन की वैल्यू वन आ गई, मतलब एंगल कितना हो गया forty five degree, angle forty five degree हो गया, तो ये आपका क्या आ गया कॉसेक नाइन्टी, कितना वन, साइन नाइन्टी वन, कॉसेक फोर्टी फाइव कितना वन बाई रूट टू, और कॉट फोर्टी फाइव कितना वन। मतलब आप ध्यान से देखिए तो ऊपर में कितना आ गया रूट टू प्लस वन बटा रूट टू, और नीचे में कितना आ गया सिर्फ टू। आपको देखिए इसको आपको रेशनलाइज करना करेंगे अगर आप इसको, तो आपके पास क्या आ जाएगा, कुछ ऑप्शन जो आपका आ रहा है, कुछ कैलकुलेशन मिस्टेक तो हमने नहीं किया, देखिए एक बार चेक करें फटाक से। Three sec square plus tan बराबर seven, three sec square plus tan बराबर सेवन, ये सही है, एक बार चेक कर लेते हैं जल्दी से। सेक स्क्वायर बराबर one plus tan square, three tan square plus tan plus three, और इधर आ जाएगा माइनस फोर, माइनस फोर तो फोर हो जाएगा प्लस में, ये माइनस में, थ्री हो जाएगा माइनस में, प्लस में, three by three one, tan की वैल्यू आ गई वन, पैंतालीस नब्बे वन वन देखिए इसका जो रिजल्ट क्या आ रहा है आपका, रूट टू प्लस वन बटे टू रूट टू, ऊपर नीचे रूट टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, टू प्लस रूट टू, ऊपर रूट टू से मल्टीप्लाई किया और नीचे आ गया फोर। आपका देखिए कोई एक ऑप्शन ऐसा है two plus root two by four, option third. देखिए थर्ड ऑप्शन इसका क्या है, करेक्ट ऑप्शन है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम बढ़ रहे हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। देखिए इस क्वेश्चन में क्या कर सकते हैं आप, कुछ आइडिया मिल रहा है आपको? जो थर्टी सिक्स नंबर है इस क्वेश्चन में कुछ आइडिया मिल रहा है आपको? देखिए तो जरा क्या कर रहा है, कॉट प्लस टेन का वैल्यू दिया हुआ है टू सेक, कॉट प्लस टेन का वैल्यू दिया हुआ है टू सेक, और आपसे पूछ रहा है tan two theta minus sec बटे cot two theta plus cosec. Tan two theta minus sec बटा cot two theta plus cosec, cosec theta में है। देखिए कॉट प्लस टेन आपको दिया हुआ है, मतलब अगर आप स्क्वायर करते हैं तो आपका ये भी स्क्वायर हो जाएगा, ये भी स्क्वायर हो जाएगा, ये भी स्क्वायर हो जाएगा, और आपके को पता है कि आप जो इस ये इसका जो स्क्वायर होगा इसको आप क्या ले सकते हैं, टेन में लिख सकते हैं, और जो गुणनफल होगा वो, और सेक को भी टेन में लिख सकते हैं, मतलब टेन में एक इक्वेशन आ सकता है जहाँ से आप निकाल सकते हैं। इसका पहले एक बार थोड़ा सा चेक करते हैं। दो ऑप्शन आपके रूट थ्री में है, एक ऑप्शन रूट टू में है, दो ऑप्शन रूट टू में है। हम क्या करते हैं कि रूट थ्री वाला ऑप्शन डाल के देखते हैं, एक बार देखते हैं इसको सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं। थीटा का वैल्यू रूट थ्री डालते हैं तो आप खुद बताइए टेन रूट थ्री कितना हो जाएगा, टेन रूट थ्री कितना हो जाएगा, तो आपको पता चल जाएगा कि tan sorry tan thirty degree पे हम चेक करेंगे तो टेन तीस कितना हो जाएगा, वन बाई रूट थ्री, और वन बाई रूट थ्री और वन बाई रूट थ्री और कितना रूट थ्री कितना हो जाएगा आपका, ये आपका कितना हो गया टेन तीस वन बाई रूट थ्री और ये कॉट टू उसका उल्टा रूट थ्री, मतलब three plus one four by root three आ गया। अब ये यहाँ मुझे बताइए कि तीस डिग्री अगर डालते हैं आप सेक में, कॉस तीस कितना होता है रूट थ्री बाई टू, तो ये क्या हो जाएगा टू बाई रूट थ्री, मतलब थीटा का वैल्यू जो तीस है ये काम कर रही है, क्योंकि यहाँ पे टू गुना टू बाई रूट थ्री आपका कितना आ गया फोर बाई रूट थ्री, मतलब थीटा का वैल्यू तीस काम कर रही है। तो आप डायरेक्टली यहाँ डालिए टेन साठ कितना हो जाएगा रूट थ्री और माइनस सेक कितना हो जाएगा two by root three plus cot one by root three और plus two cosec theta, cosec तीस कितना होता है, टू होता है। अब इसको आप सोल्व कीजिए, कितना root three three minus two one by root three और इधर one plus two root three और पूरे का बाई रूट थ्री, तो आपका ये ये कैंसिल आउट हो गया। अब अब देखिए आपके ऑप्शन में रेशनलाइज किया होगा तो आपके पास जो रिजल्ट आया one by one plus two root three आया है, आया है कि नहीं? तो इसको one minus two root three से अगर गुना करेंगे तो one minus two root three ऊपर हो जाएगा और नीचे वन स्क्वायर माइनस इसका स्क्वायर कितना आपका आ गया, चार तिया बारह और एक ग्यारह और माइनस में आ जाएगा तो two root three minus one बटे ग्यारह। आपका क्या रिजल्ट निकल कर आ गया थर्टी सिक्स का two root three minus one बटे ग्यारह। क्लियर है? तो आप नेक्स्ट टाइम से काम कीजिएगा, इस तरह के जो क्वेश्चंस आएंगे आपके पास तो एक एंगल ट्राई कर ही लीजिएगा थीटा डिग्री, क्योंकि मैंने आपको बता रखा है ये जनरली काम कर जाएगा आपको, बहुत रेयर है कि ये काम नहीं करे, तो हम इसको ट्राई कर लीजिएगा, इजी पड़ जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन देखिए, ये तो आप डायरेक्टली बना सकते हैं। देखिए साइन सत्ताईस डिग्री और कॉस तिरसठ डिग्री, अब दोनों का एंगल का सम कितना है नब्बे है, मतलब दोनों आपस में कटेगा और ये वन बचेगा, माइनस कॉस सत्ताईस और साइन तिरसठ, यहाँ भी नब्बे, यहाँ दोनों कटेगा, वन का स्क्वायर कितना होता है वन, तो वन माइनस वन कितना हो जाता है जीरो। तो आपका ये क्वेश्चन तो सिंपल सा क्वेश्चन डाल दिया था। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट देखिए, ये जो क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है ये क्या है, करा टू साइन थीटा प्लस पंद्रह कॉस स्क्वायर थीटा बराबर सात। ये मजेदार क्वेश्चन है, टू साइन थीटा प्लस पंद्रह कॉस स्क्वायर थीटा बराबर सात, आपसे पूछ रहा है tan plus cos plus sec, इसकी वैल्यू पूछ रहा है। तो जल्दी से इसे सोल्व करके हम निकालेंगे किसका रिजल्ट, कॉस का, क्योंकि हमारा ये साइन है, ये कॉस स्क्वायर है, तो साइन का निकालेंगे क्योंकि हम कॉस स्क्वायर को चेंज कर रहे हैं। तो पंद्रह माइनस पंद्रह साइन स्क्वायर कर दें और इसका वैल्यू सात, इधर चला जाएगा तो कितना आ जाएगा पंद्रह साइन स्क्वायर, ठीक, ये उधर चला जाएगा तो माइनस टू साइन, और ये जो पंद्रह इधर चला जाएगा तो कितना आ जाएगा माइनस आठ, होगा कि नहीं होगा? आप एक बार इसको देख लीजिए, पंद्रह माइनस पंद्रह साइन स्क्वायर, पंद्रह साइन स्क्वायर माइनस टू और पंद्रह इधर चला जाएगा तो माइनस आठ। अब देखिए मैंने क्या बताया था, यहाँ पे जब भी माइनस रहे, यहाँ पे जब भी माइनस रहे हम क्या करते हैं, अंतर देखते हैं। यहाँ पे देखिए अंतर सिर्फ दो, मतलब बहुत क्लोज नंबर लेना, बहुत ही क्लोज नंबर लेना है। अब जब क्लोज नंबर लेने की कोशिश करेंगे यहाँ आपको दिक्कत होगी, यहाँ पे आपको दिक्कत होगी। अब कैसे इसको सोल्व करते हैं, यहाँ से तीन और पाँच यहाँ लिख लीजिए, इसका दोनों फैक्टर, और यहाँ पे चार और दो लिख कर एक बार देखिए, तो आप देखिए कि चार तिया बारह, पाँच दूना दस, देखिए आ रहा है, आ रहा है ना, चार तिया बारह और पाँच दूना दस, अंतर आ रहा है दो, बारह और दस का। इसका मतलब क्या हो जाएगा आपका, बारह नेगेटिव में और दस पॉजिटिव में। जो पॉजिटिव में रहेगा उसको हम लेंगे ही नहीं, क्योंकि वो फाइनली नेगेटिव बन जाता है। जो नेगेटिव में रहेगा वही लेंगे, तो ये फाइनली पॉजिटिव बनेगा। अब इसको डिवाइड किससे करना है, पंद्रह से। इसका मतलब ये तीन से कट जाएगा चार और तीन से कट जाएगा पाँच। ये किसकी वैल्यू निकल कर आ गई, साइन की वैल्यू निकल कर आ गई चार बटे पाँच। आई कि नहीं आई? अब जल्दी से यहाँ सेट कीजिए, साइन की वैल्यू तीन चार बटे पाँच, तो कॉस तीन बटे पाँच। तीसरा साइड आप निकालेंगे ट्रायंगल का कि बना दूं, ये चार है ये पाँच है, आपको ये कितना आ गया तीन। अब बताइए कॉस कितना होगा तो तीन बटे पाँच, सेक कितना होगा तो पाँच बटे तीन। आपसे पूछोगा टेन तो कहेंगे चार बटे तीन। आप मुझे एक बात बताइए, चार बटे तीन और पाँच बटे तीन कितना होता है, नौ बटे तीन। नौ बटे तीन मतलब तीन, तो इसके साथ जुट जाएगा तो कितना जाएगा तीन पूर्णांक तीन बटे पाँच। क्लियर? बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये क्वेश्चन नंबर थर्टी एट था, अब क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन इसे बना लेंगे आप, बन जाए तो बताइएगा। कॉस नाइन्टी कितना होता है, जीरो, और जीरो को किसी से भी गुना करेंगे क्या हो जाएगा, जीरो। तो हम डायरेक्टली आ रहे हैं क्वेश्चन नंबर चालीस, जो चालीस नंबर है ये आप देखिए, कॉसेक थर्टी डायरेक्टली वैल्यू डालिए, कॉसेक थर्टी कितना होता है, साइन थर्टी याद होगा आपको एक बटा दो, तो कॉसेक थर्टी दो, टेन फोर्टी फाइव कितना वन गुना कॉट सिक्सटी, टेन सिक्सटी का वैल्यू रूट थ्री, तो कॉट कितना वन बाई रूट थ्री, और इसको बाद टेन थर्टी, टेन थर्टी कितना होता है वन बाई रूट थ्री, आप गुना कर लीजिए, वन बटा कितना आ गया तीन, एक बटा तीन, दो माइनस एक एक, और एक बटा रूट थ्री, एक बटा रूट थ्री कितना हो जाता है एक बटा तीन। क्वेश्चन नंबर देखिए फोर्टी वन, देखिए ये क्वेश्चन कैसे करेंगे आप, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन देखिए ध्यान से आप इसको, अगर आपको एक सबसे बड़ा फॉर्मूला इसमें यही आता है, कॉस का फॉर्मूला जो होता है ये बड़ा घुमावदार होता है। कॉस का जो कॉस एंगल जब डबल एंगल का फॉर्मूला आप देखेंगे तो आपको ध्यान आएगा कि कॉस टू ए का बहुत सारा फॉर्मूला होता है। कॉस टू ए का formula two cos square A minus one, one minus two sine square A, और क्या आएगा cos square A minus sine square A, और एक फार्मूला टेन का फॉर्मूला होता है। टेन का फार्मूले फॉर्मूला क्या होता है, one minus tan A, one minus tan square A बटे one plus tan square A. एक बार मुझे चेक कर लीजिए टेन वाला, हाँ ठीक है। तो देखिए ये चार फॉर्मूला होता है सिर्फ कॉस टू ए का। अब अब देखिए क्या किया है आपके क्वेश्चन में, one minus two sine square है, देखिए one minus two sine square है, ये कॉस टू ए का फॉर्मूला दे दिया यहाँ पे, यहाँ पे हमारे एक्स है। यहाँ देखिए cos square minus sine square, देखिए ये भी कॉस टू ए का ही फॉर्मूला है, ये भी आपका दे दिया वही घूम फिर के, इसने फॉर्मूला ही सेट कर दिया क्वेश्चन में और आपसे पूछ लिया होगा कितना, तो आप कहेंगे थ्री था formula directly. Question number forty two, ये क्वेश्चन भी हम बनाएंगे, पिछले जैसे बना रहे थे क्वेश्चन उसी टाइप से, पी बी और एच का यूज करके। अब खुद बताइए क्वेश्चन नंबर 42, कॉट थीटा का वैल्यू इसने कितना दे रखा है, थ्री बाई फाइव। इसका मतलब आप कहेंगे ये क्या है, तो आप कहेंगे सर ये पी है, और ये क्या है, तो आप कहेंगे सर बी है, है कि नहीं है। ये कॉट का वैल्यू क्या होता है, टेन का उल्टा, टेन क्या होता है पी बाई बी, टेन होता है पी, अच्छा उल्टा मैंने लिख दिया ना, टेन होता है पी बाई बी, इसका मतलब पी ए है और बी ए है, क्योंकि कॉट क्या होता है टेन का उल्टा। यहां तक क्लियर। हमें निकालने क्या बोल रहा है, हमें जो निकालने बोल रहा है ये बोल रहा है सिक्स साइन, तो साइन देखिए अब एच यहाँ पे आप ध्यान से दीजिए, देखेंगे तो साइन के में भी एच आएगा नीचे में, कॉस में भी एच एच आएगा, और जो बटा के बाद जो नीचे साइन है और कॉस है उन दोनों में भी एच आएगा, तो एच हम सबको कैंसिल करेंगे तो हमारे पास क्वेश्चन बचेगा six P minus three B बटा seven P minus three B. यही क्वेश्चन आपका, तो यही आपका क्वेश्चन फाइनली बचने वाला। तो आप डायरेक्टली इसको कर सकते हैं, जरूरी नहीं है कि आप इसको पी बी एच में लिखें, आप डायरेक्टली पुट कर सकते हैं। तो आप खुद बताइए आपका पी का वैल्यू कितना है पाँच, तो छः पच्चे कितना हो गया तीस, माइनस तीन गुने बी कितना हो गया नौ, पूरे का बटा सात, सात गुने पी कितना हो गया पैंतीस, और माइनस तीन गुने तीन नौ। आप बताइए यहाँ पे कितना आ गया, तो आप कहेंगे सर इक्कीस, और यहाँ पे कितना आ गया तो आप कहेंगे सर छब्बीस। कितना कहेंगे, एक सेकेंड, थोड़ा सा मिस्टेक है मेरे से, यहाँ प्लस है, क्या है यहाँ प्लस है, तो ये कितना हो जाएगा चवालीस। तो ये आपका कितना आ गया इक्कीस बटे चवालीस। अब देखिए ऑप्शन थर्ड ये आपका करेक्ट ऑप्शन है। देखिए थोड़ी सी गर्मी तो है, मुझे बर्दाश्त करना पड़ता है, खैर कोई बात नहीं। देखिए ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था इस वीडियो का, पार्ट थ्री वीडियो का, trigonometry के पार्ट थ्री का लास्ट क्वेश्चन था। नेक्स्ट में जो हम लेकर आ रहे हैं वो ज्योमेट्री और मेंसुरेशन का जो क्वेश्चन है, मेंसुरेशन का बहुत ही कम क्वेश्चन है, ज्योमेट्री का ही मेन क्वेश्चन, मेन क्वेश्चन है। तो ज्योमेट्री और मेंसुरेशन दोनों हम एक ही साथ लेकर आएंगे, उसमें भी लगभग फोर्टी प्लस क्वेश्चन होंगे, फिफ्टी के अराउंड होंगे टोटल। आपने देखा होगा कि एक ही टाइप के क्वेश्चन बहुत सारे हैं, इसलिए नहीं है कि एक ही टाइप का क्वेश्चन बहुत आया है, ये इसलिए है क्योंकि टोटल सेट से क्वेश्चन निकाल के आए थे। टोटल निकाल क्वेश्चन सेट से, सेट में ऐसा नहीं कर सकते कि बहुत ज़्यादा लेवल का डिफरेंस कर दे, तो सिमिलर क्वेश्चन आते हैं एक दूसरे के सेट में, सिर्फ डेटा चेंज रहता है, इसलिए आपको बहुत सारे क्वेश्चन रिपीटेड दिखेंगे। मतलब अगर पूरा वीडियो आप देखते हैं तो आप समझ लीजिए कि इस टाइप के क्वेश्चन पे कमांड हो जाएगा आपका। और इतना ही नहीं, एक चीज़ और बता रहा हूँ आपके, आपको कि ट्रिगो से, सिर्फ ट्रिगो से एवरेज एक सेट में दो क्वेश्चन हैं, Average दो क्वेश्चन ट्रिगो से एक सेट में हैं, किसी सेट में तीन भी और किसी सेट में दो भी है, तो आपको ट्रिगो पे थोड़ा सा ध्यान रखना है। हम आप हमें फीडबैक देकर बताइए कि आपको कैसा लगा वीडियो, ताकि हम जल्दी से जियोमेट्रिक और मेंसुरेशन का वीडियो लेकर आएँ। इसके बाद हमारे पास एक दो टॉपिक और बचेंगे, उसका वीडियो लेकर हम आ जाएंगे। फिर हमारा SSC 2020 का कंप्लीट होगा और फिर हम तैयारी करेंगे 2019 के लिए। 2019 का भी क्वेश्चन हम इसी तरीके से बनाएंगे। तब तक आप वीडियो देखिए और मुझे कमेंट करके बताइए कैसा लग रहा है वीडियो। Thank you.